जहां पे Godlike ने तीन गलतियां तीन मैच में करी हैं और उसकी वजह से वो पीछे रह गए। ये वाली तो बहुत <clears throat> जैसे ये वाला सीन था, ठीक है, इस वाले सीन में भी ऑब्वियसली गलती हुई टीम Godlike से, जहां पर वो एक साथ नहीं आ पाए। तुम एक चीज के लिए देखो ना कि Jonathan को उन्होंने पीछे छोड़ रखा है, अच्छी बात थी, बहुत अच्छी बात थी, पर प्रॉब्लम ये हुई कि तीनों सिंगल कंपाउंड पे आके रुक गए और वहीं पे ये जो प्लेयर्स थे टीम प्रिंस के, वो इतना स्प्रेड थे कि वो बाकी कंपाउंड्स को आराम से रीड करके वहां पे जा सकते थे। ये बस उनकी सबसे पहली गलती थी कि जहां वो एक सिंगल कंपाउंड पर गए और उस सिंगल कंपाउंड पे तुम ये देखो कि Jonathan के पास कोई एंगल है भी नहीं कि वो अपने इन प्लेयर्स को कुछ भी कवर फायर दे पाए। वो थोड़ी देर बाद आपको दिखाई देगा, जैसे <clears throat> ये चीज की मैं बात कर रहा था। अब वो सिंगल कंपाउंड पे आके रेस्ट्रिक्ट हो गए, जबकि उनके पास मौका था कि एक प्लेयर इस वाले कंपाउंड पे भी आ सकता था जिसको यहां से फोर्स किया जा सकता था। अब Jonathan को देखो, Jonathan के पास व्यू कितना है, या तो वो इस सिंगल प्लेयर को देख सकता है या तो वो यहां वाले प्लेयर को आते हुए देख सकता है, क्योंकि ये तो डिप है, यहां से तो वैसे भी वो नहीं देख सकता, और इन प्लेयर्स को तो कोई कवर फायर प्रोवाइड वो कर भी नहीं सकता। तो यही सबसे बड़ी गलती रही जहां पे वो एक सिंगल कंपाउंड पे रश कर गए और Jonathan को तो खैर आने का मौका ही नहीं मिला कि वो आगे आ पाए। अभी देखो प्रज्वल जब ऊपर चढ़ा तब Jonathan ने देखा, जैक्सन तो निकलने से रहा, उसको पता है भाई उसके पास पोजीशनिंग बहुत बढ़िया है। ये बस एक ही गलती थी कि इन्होंने सामने प्रिंस की टीम को बहुत मौका दिया कि वो स्प्रेड हो पाए। पर स्टिल स्टिल मैं सच में बताऊंगा कि भाई Jonathan ने जो इस मैच में सर्वाइवल गेम खेला है ना, जो उसने वो ट्रिगर डिसिप्लिन दिखाई है, हालांकि आमतौर पे Jonathan की तरफ से ट्रिगर डिसिप्लिन देखने को नहीं मिलता, पर स्टिल उसने जो ट्रिगर डिसिप्लिन दिखाया है, वो चार फ्रैग्स निकाले और शायद उसके पास आ, एक प्लेसमेंट पॉइंट था ना, आठवें प्लेस पर आके वो समाप्त हुए थे। मुझे लगा था कि वहां पे शायद थोड़ा सा और प्लेसमेंट पॉइंट मिल पाता, क्योंकि एक समय के बाद मैं तुमको दिखाऊं तो <clears throat> ये चीज मुझे लगा था कि शायद छह से चार से छह पॉइंट्स तो मिल ही जाएंगे प्लेसमेंट के। ये चीज देखो, एक एक प्लेयर सारे बचे हुए, एक एक प्लेयर सारे बचे हुए ना, तो ये वाली चीज है। पर ठीक है, मतलब ओवरऑल अच्छा था। पर Jonathan ने वो जो चार फिनिशेस निकाले ना, तब भी पांच टोटल पॉइंट लेकर जाना भाई, वो बहुत ही शानदार था। और यही सेम गलती उनका एरांगल में वापस, एरांगल में वापस वही सेम गलती, आ, जब भी वो फाइट लेने के लिए जाते, थोड़ा सा पता नहीं, मतलब है कि उन्हें थोड़ा सा और खुद को स्प्रेड करने की जरूरत है, मुझे बस इतना लगता है। यहाँ तो मुझे लगता है कि Jonathan को भी समझ में नहीं आया था कि आखिरकार हुआ क्या। Jonathan ऊपर था और बाकी सारे प्लेयर नीचे थे और Jonathan को अकेले पकड़ लिया और उसको वहां डाउन कर दिया। बाकी तीन प्लेयर क्या गए, क्या कर रहे थे, मुझे लगता भी नहीं कि उनको भी समझ में आ रहा था कुछ। ये वाली सीन था, ये वाला चीज था। मुझे लगता है कि यहाँ पे अगेन अगेन थोड़ा सा miscommunication हुआ होगा, जहां तक मुझे लगता है, क्योंकि जीगॉड जहां तक मुझे उम्मीद है, जहां तक मैं यहां से रीड कर पा रहा हूं, ये देखो <clears throat> Jonathan ऊपर रह गया, मैक और जेली जस्ट अभी नीचे गए क्योंकि मैक की एचपी कम हुई, ये दोनों नीचे चल गए, Jonathan यहाँ पे फंस गया। और जी गॉड की तुम पोजीशनिंग देखोगे तो शायद वो दूसरी ओपनिंग के पास था, हाँ वो दूसरे वाले ओपनिंग के पास था। शायद Jonathan ने कॉल दिया गया, Jonathan ने कॉल दिया होगा कि भाई जी गॉड जरा आओ ऊपर, जरा कवर फायर दो, पर उसके पहले ही वो वहां पे डाउन हो गया, इसलिए थोड़ी सी सिचुएशन खराब हो गई। बस यही एक चीज है कि थोड़ा सा वो जो बिना इंफॉर्मेशन के ऐसे रश करना, इतने ज्यादा ओपन में कुछ इस तरीके से रश करना, वो भी ऐसे एक सिंगल, I guess वो एक सिंगल गाड़ी थी जिसमें वो लोग रश कर रहे थे, दो को पहले गिराया गया, एक को ऐसे गिरा दिया गया। तो अभी भी समय था यार, अभी भी टाइम था, मुझे नहीं पता कि ये अचानक से क्या हुआ, ऐसे अचानक से मतलब क्यों <laughs> समझ से थोड़ा पड़े था कि <coughs> आखिरकार उन्होंने ऐसा क्यों किया, पर ठीक है। पर वही है, थोड़ी थोड़े miscommunication, थोड़ी सी miscommunication ही मैं उसको कहूंगा वैसा। बाकी ओवरऑल तो मेरे हिसाब से बहुत ही शानदार रहा, बहुत।